फूल नहीं आते, मगर फूल चाहिए किसे अगर पत्तियां ही इतनी खूबसूरत हो। नमस्ते, इस वीडियो में जानिए पांच कमाल के टिप्स क्रोटन के बारे में। क्रोटन उगाने के लिए ऐसा गमला या कंटेनर चुनिए जो कि स्टेबल रहेगा, क्योंकि क्रोटन का पौधा लंबा होने वाला है और टॉप हैवी होगा, यानी ऊपर भार होगा। अगर गमला हल्का होगा तो उलट जाएगा, इसलिए गमला ध्यान से चुनना है। टिप नंबर दो ये है कि अगर आपके वहां रात का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से कम हो रहा है, यानी ठंड है, तो क्रोटन के पौधे को किसी छत वाले हिस्से के नीचे रखिए या फिर अंदर खिड़की के पास। टिप नंबर तीन बताने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। ऐसा कौन सा जानवर है जिसे मनुष्य का सबसे पक्का दोस्त बताया गया है? उसका जवाब नीचे लिखिए ताकि मैं आपको अगले बुधवार वाले वीडियो में शाउट आउट दे पाऊं। और क्रोटन के बारे में टिप नंबर तीन यह है कि क्रोटन की पत्तियां एक चुंबक यानी मैग्नेट के जैसे मिट्टी को, धूल को अपने पास बुलाती हैं। तो एक मुलायम कपड़ा लेना है जिसे गीला कीजिए थोड़ा सा और फिर पत्तियों को हर दस दिन में इस तरह से ऊपर और नीचे से साफ कर लीजिए। सर्दियों में इसे खाद नहीं डालनी। मैं एक बार मार्च में और फिर एक बार मई में खाद डालती हूँ, यानी स्प्रिंग समर, गर्मी और वसंत ऋतु में ही खाद डालनी है। पॉटिंग हमेशा वसंत ऋतु में या बरसात के दौरान करनी है, स्प्रिंग में या रेनी सीजन में करनी है, उसके अलावा और कभी भी नहीं करनी, नहीं तो पौधा मर जाएगा। GetMyHarvest YouTube channel पर क्रोटन की देखभाल के बारे में डिटेल्ड वीडियो है, ऊपर लिंक दे रही हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दूंगी। और एक सवाल उसी वीडियो से मैं आपको पूछने वाली हूँ, वो ये है कि मैंने उस वीडियो में क्या बताया था, क्रोटन इंडोर पौधा है या आउटडोर? इसका जवाब भी नीचे लिखिए ताकि मैं आपको अगले बुधवार को शाउट आउट दे पाऊं कि जो चीज आपको चैलेंज करती है वही चीज आपको चेंज भी करती है। बदलाव से, चेंज से मत घबराइए, अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। क्रोटन वाला डिटेल्ड वीडियो जरूर देखिए। GetMyHarvest YouTube channel पर रोज शॉर्ट वीडियो आता है, वेंसडे यानी बुधवार को ऐसा वाला मीडियम साइज वीडियो और हर फ्राइडे बड़ा वाला वीडियो आता है। बाय।